हलो पता है हम कौन है और यहाँ क्या कर रहे हैं मेरा नाम है जमाल और मैं हूँ इसकी बहन यानि के सिस्टर हम यहाँ आपको एक कहानी सुनाने आए है हमारी कहानी सुनाएं अभी सुनाते हैं ध्यान से सुनना बहुत साल पहले की बात है एक गाउं में एक प्यारा सा लड़का रहता था जमाल और उसके साथ थी उसकी प्यारी सी क्यूट सी बहन आईशा और यह जमाल और आईशा एक प्यार इसे घर में अपनी अम्मी और अब्बू यानि के अपनी मम्मी और पापा के साथ रहते थे जमाल और आईशा दोनों ही बहुत ही अच्छे बच्चे थे बढ़ाई भी अच्छे से करते थे और खेलकूद में भी अपने स्कूल में फर्स्ट आते थे हर तरह के कॉंपिटिशन में भाग लेते थे यानि के कोई भी आक्टिविटी हो वो साब आक्टिविटी में पार्टिसिपेट जरूर करते थे चाहे वो फर्स्ट आएं या ना आएं क्योंकि उन्हें पार्टिसिपेट करने में वो activity बनाने में बहुत मज़ा आता था और वो इसलिए भी करते थे क्योंकि उनकी अम्मी ने यानि कि उनकी मम्मी ने उन्हें हमेशा से सिखाया था कि जीतना ही सब कुछ नहीं होता हम जब कोई भी काम करते हैं तो उस काम को करने में जो मज़ा आता है जो हम enjoy करते हैं वही सबसे main चीज होती है इसलिए हमें हर तरह के activities जरूर करने चाहिए एक दिन जमाल और आईशा दोनों के school की चुट्टी थी जब जमाल सुबह सो कर उठा तो उसने देखा कि पापा भी घर पर है पापा ओफिस नहीं गए अरे ये क्या हमारी तो चुट्टी है पापा की भी चुट्टी है आज ऐसा क्या है फिर वो अपनी ममी के पास गया तो उसने देखा कि उसकी ममी क्या कर रही थी उसकी ममी कपड़े निकाल निकाल के बॉक्स में पैक कर रही थी अलग-अलग कपड़े कोई ममी का कपड़ा था तो कोई पापा की टी-शर्ट थी और फिर उसने पूचा ममी, अमी, ये क्या कर रही हो हम कहीं जा रहे हैं क्या ओहो, हम दादा-दादी हाँ जा रहे हैं तो उसकी अमी ने बोला नहीं तो अच्छा, तो हम ना-ना-नाने के घर जा रहे हैं ये बहुत मज़ा आई का मैं तो खूब सारा खिलूंगा वहाँ तो उसकी अमी ने फिर बोला हम कहीं नहीं जारे बेटा मुझे काम करने दो उसने कहा, वो उसको अधिश हो गया उसने सुचा, हम कहीं जा भी नहीं रहे और फिर भी ममी कपड़े पैक किये जारी है ममी क्या कर रही है फिर उसने पूछा, तो अम्मी, आप ये पैकिंग किसले कर रहे हो, ये सारे कपड़े, किताबें, मेरी पुरानी बॉक्स भी रख रहे हो, ये क्यों पैक कर रहे हो इस बॉक्स में? तो उसकी ममी ने कपड़े रखते वे कहा, क्योंकि आज ईद है, परिशान मत करो, बहुत काम है आज मुझे, चलो जाओ यहाँ से, ये बोलके उसकी ममी अंदर और कपड़े लेने के लिए चली गई, तो उसने जाकर बॉक्स में जहांका, अरे इसके अंदर तो अच्छे अच कुछ समझ नहीं आ रहा मुझे, क्या करूं मैं, क्या करूं क्या करूं, पापा से पुछूं, पापा नजर नहीं आ रहे, कहीं चले गई लगता है, ठीक है, चलो, मैं ऐसा करता हूं, कि मैं खिरने जाता हूं, और ये बोलकर, ये सोचकर, वो फटा फट जाकर, खिरने चला गया पार्क में पार्क में जाके वो खेलने लगा अपनी कार के साथ वो एक ब्लू कलर की कार थी जो जमाल की फेवरेट थी रूं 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 श्यूँ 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 उसको बहुत मज़ा रहा था खिलने में तब ही उसने देखा कि पार्क के दूसरी तरफ एक छोटी बच्ची गौर से उसको देख रही थी खिलते हुए उस कार के साथ और ऐसा लग रहा था कि उसे वो कार बहुत पसंद आ गए थी जमाल थोड़ी दिल तक उसको देखता रहा तिर उसने अपनी कार उठाई और वो फटाक से अपने घर भाग गया अब वो लड़की वहीं खड़ी होकर जमाल को जाते हुए देखती रही जब जमाल घर वापिस पहुँचा तो उसने देखा कि उसकी मम्मी पूरा बॉक्स भर चुकी थी कपड़ों से और उन्होंने बॉक्स बंद कर दिया था तो जमाल को याद आया कि उसने अपनी मम्मी से पूछा ही नहीं कि आज क्या है जो सब की छुटी भी है और मम्मी सुबह सुबह एक बॉक्स में पतानी तरा तरा का समान डाले जा रही है तो फटा फट भाग के ममी के पास गया अम्मी अम्मी प्रीज मुझे बताओ ना आज क्या है आप ये क्या कर रहे हो जब हम कहीं जाने रहे तो फिर आपने ये बॉक्स में इतने सारे कपड़े किताबे ये सब क्यों भरी है बताओ ना तो उसकी अम्मी ने बोला क्योंकि आज इद है बताया तो था इद हमें बता है कि इद एक फेस्टिवल का नाम है लेकिन उसका इस बॉक्स से क्या लेना देना बॉक्स में क्यों सारा समान पैक किया तो उसकी अम्मी ने प्यारे से मुस्कुराया और बोला बेटा इद इद का मतलब होता है देना आज के दिन हम इद फेस्टिवल सेलिब्रेट करते हैं इद फेस्टिवल क्या होता है पता है तो जमार ने बोला नहीं पता मम्मी तब ही तो सुबह से पूछ रहा हूँ आपके पास टाइम ही नहीं है तो उसकी अम्मी ने बोला बेटा इद वाले दिन हम सब हमारे पास में देखो कितना कुछ है इतना बड़ा घर है, पहनने के लिए अच्छे अच्छे कपड़े है, खाने के लिए अच्छा खाना है, पढ़ाई करने के लिए कॉपी किताबे भी है, इतने अच्छे अच्छे कपड़े भी है. लेकिन बेटा ऐसे बहुत से लोग हैं जिनके पास ये सब कुछ नहीं है तो हम क्या करते हैं? इद वाले दिन हम अपना कुछ सामान शेयर करते हैं शेयर नहीं, चारिटी में देते हैं चारिटी? अब ये चारिटी क्या होती है अम्मी? मुझे नहीं समझाया बेटा, चारिटी चारिटी मतलब की दान में देना बेटा अपना कोई समान हम बिना किसी पैसे के लिए बिना कोई पैसा लिए जब किसी को देते हैं तो उसे चारिटी कहते हैं ठीक है? इसे दान करना भी कहते हैं अच्छा तो ये होता है चैरिटी ओके तो इसलिए आपने इस बॉक्स में इतने सारे कपड़े हमारी बुक्स सब डाला है तो अमी ने बोला हाँ बेटा देखो वो आपकी पुरानी बुक्स है आप वो पड़ चुके हो अब वो आपके किसी काम की नहीं है और वो जो कपड़े हैं वो भी छोटे हो गए है इसलिए हम ये बॉक्स भर के किसी आश्रम में जाएंगे किसी अनाथाले यानि कि और्फेनेज में जाएंगे जहां पे ऐसे बच्चे रहते हैं जिनके ममे बापा नहीं है तो उन्हें इन चीजों की हमसे जादा जरूरत है तो हम ये पूरा बॉक्स वहाँ देंगे ताकि वहाँ पे जो बच्चे हैं वो इन्हें यूज करें अब समझ में आया कि इद क्या होता है हाँ ममा अब समझ में आ गया एक मिनट रुको मैं अब भी आता हूँ ये बूल कर जमाल वहाँ से भाग गया अरे सुनो बेटा हमें लेट हो रही है हमें जाना है जल्दी करो ओफो ये लड़का भीना पता नहीं क्या करता है और फिर थोड़ी देर बाद में जमाल भाग कर वापस आया और उसके हाथ में वही ब्ल्यू वाली कार थी वो कार उसने अपनी मम्मी के सामने रख दी तो उसकी मम्मी ने कहा इस कार का क्या करूँ मम्मी आपने ही तो बोला चैरिटी तो ये मेरी कार वो भी इस बॉक्स में डालो ये भी चैरिटी में जाएगी इसे भी और्फनेज में दे देना तो उसकी मम्मी हैरान हो गई क्योंकि ये ब्ल्यू कार जमाल की फेवरेट कार थी उसकी अम्मी ने बोला पर बेटा ये तो आपकी फेवरिट कार है ये मैं कैसे चैरिटी में दे दूँ क्या आप इसके बिना रह लोगे तो जमाल सोचने लगा फिर बोला हाँ मैं रह लूँगा तो उसकी अम्मी ने पूछा क्यों बेटा क्या हो गया तो जमाल ने बताया जब मैं आज पार्क गया था ना अम्मी खेलने के लिए तो वहाँ पे एक छोटी लड़की थी जो बार-बार मेरी इस कार को देख रही थी अब मुझे समझ में आया कि वो मेरी कार बार-बार क्यों देख रही थी उसके पास में पैसे नहीं होंगे न कार खरिदने के लिए तो उसका भी मन कर रहा होगा ऐसी कार के साथ खिलने का ऐसे बच्चे और्फेनेज में भी होंगे न जिनका मन करता होगा अच्छे अच्छे खिलोनों के साथ खिलने का तो ये जरूरी तो नहीं है नाम मी कि हम सर्फ पुरानी चीज़े ही दे पुराने खिलोने ही दे हम अच्छी चीज़े भी तो दे सकते हैं इसलिए मैं अपनी ये न्यू कार देना चाता हूं उसकी ममी बहुत खुश हो गई बोली वाव बेटा तुमने तो बहुत अच्छी बात कही ठीक है मैं ये कार भी इस बॉक्स में डाल देती हूं उसकी ममी ने कार बॉक्स में डाली ही थी कि तभी आईशा वहां आ गई अरे अम्मी ये आप उसकी जमाल भाईया की न्यू कार क्यों बॉक्स में डाल रहे हो तो उसकी ममी मुस्कुराई और बोली इसलिए डाल रहे हूं क्योंकि जमाल अपनी इस न्यू कार को भी चैरिटी में देना चाता है आईशा जिसे चैरिटी का मतलब अच्छे से पता था बोली अच्छा हम वो सोचने लगी था तो जमाल गुड़ बॉय बन जाएगा हम मैं भी तो गुड़ गल हूँ मैं भी अपनी कोई अच्छी चैरिटी में दूँगी ये सोचके वो भी वहाँ से भागी अरे अम्मी अभी जाना नहीं रुको मैं आती हूं मैं आती हूं और वो जाकर अपना एक सॉफ्ट टॉई लेकर आ गई जो एक प्यार ऐसा छोटा ऐसा रैबिट था उसने बुला अम्मी ये रैबिट भी इसमें डाल दो ममा हां ये भी चैरिटी में दे दो मैं भी देना चाहती हूं अपनी तरफ से तो इसकी अम्मी बोली क्या तुम्हें पक्का यकीन है क्योंकि तुम रोज रात को इसको लेके सोती हो अब रात को रोगी तो नहीं नहीं अम्मी जैसे ये मुझे खुशी देता था हैपी करता था वैसे जब ये और्फेनेज में जाएगा तो ये वहाँ के बच्चों को भी हैपीनेस देगा इसलिए ये इसको भी बॉक्स में डाल दो इसे भी बच्चों को देना वो बहुत खुश हो जाएंगे जमाल और आईशा की मम्मी ने फाइनली उनके खिलों भी बॉक्स में डाल के बॉक्स को बंद कर दिया और तभी उनके पापा भी वहाँ आ गए अरे चलो देर हो रही है चलो चलो मैं ये बॉक्स उठाता हूं और तुम लोग मेरे साथ साथ चलो ठीक है मैं ये बॉक्स उठा के कार में डाल देता हूँ चलो आज़ो जल्दी आज़ो ये बोलके उसके बापा वो बॉक्स वहां से ले गए और फिर उनकी मामी ने बोला बेटा हम जाते हैं और और फैनेज में ये बॉक्स देखकर आते हैं आज सच बताओं तुम दोनों बच्चों ने मुझे बहुत खुशी दी है असली इद तो तुमने मनाई है असली इद यही है सिर्फ पुरानी चीज़े देना ही नहीं इद कहलाता इद का मतलब है जरूरत मंद यानि के जो नीडी पीपल होते हैं जिने चीजों की जरूरत होती है उन्हें वो चीज़े देना जिनकी उनको जरूरत है ये जरूरी नहीं कि आप अपने फटे पुराने कपड़े दे आप नए कपड़े भी दे सकते हैं आप अपनी अच्छी अच्छी कॉपी किताबे भी दे सकते हैं आप अपने अच्छे new toys भी दे सकते हैं वही तो है असली ईद सिर्फ share करना नहीं, care करना भी जो दूसरों के बारे में अच्छा अच्छा सोचे उनकी जरूरतों को पूरा करे वही है असली इंसान वही है जो ईद को सच में मनाता है पर जाने से पहले एक बात और कहूंगी क्या ममी, क्या? ईद मुबारक मेरे बच्चों, ईद मुबारक आज तुम लोगों ने असली ईद मनाई है तुम लोगों ने नीडी पीपल को, नीडी चिल्डरन को जरूरत मन्त बच्चों को उनकी जरूरत वाली चीजे दी है शबाश, शबाश, I am so proud of you चलो अब तुम लोग घर में जाके आराम करो मैं और तुम्हारे अबू जाके और्फेनिश में बच्चों को खुश करके आते हैं चलो बाई बाई, बाई ममी, बाई ममी, बाई बाई ये बोलकर जमाल और आईशा दुनों घर की तरफ चल दिये तो बच्चों, आपने क्या सीखा? आज कौन सा दिन है? आज इद है इद मुबारक हो बच्चों, इद का मतलब होता है जरूरत मंद लोगों को उनकी जरूरत वाली चीज़े देना यानि के चैरिटी करना आप चाहें तो आप अपने पुराने खिलोने या नए खिलोने बजार से खरिद कर भी दे सकते हैं अपने आसपास देखो, अपने ममी पापा से पूछो कि ऐसे कहां हैं बच्चे? ऐसे बच्चे, ऐसे लोग जिने आप लोगों की मदद की जरूरत है आपकी हेल्प की जरूरत है तो आज अपने आप से प्रामिस करो कि आज एक फेस्टिवल का दिन है आज आप सब लोग जरूर कुछ ना कुछ जरूरत मन लोगों को दोगे ओके बच्चो, इद मुबारक हो, बाई बाई